हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Bestnotestutorial में। तो आज की जो वीडियो है वो है uksssc या उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के बारे में। तो हाल ही में जिन्होंने कोई नया विज्ञापन निकाला है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टोटल पदों की संख्या है वो है आप लोगों के जनपदीय पुलिस पुरुष के रिक्त पद जो हैं वो सात सौ पचासी हैं। और इसके साथ आप लोग देख सकते हैं कि कुल जो पद हैं वो दो सॉरी पंद्रह सौ इक्कीस पद हैं। तो इसमें जो विज्ञापन का विज्ञापन की प्रकाशन तिथि है वो है अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस, यानी ये जिस दिन ये विज्ञापन प्रकाशन हुआ था अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। और इसकी जो ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभ तिथि है वो है तीन जनवरी दो हज़ार बाईस और ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है जो वो है सोलह फरवरी दो हज़ार बाईस। और इसकी जो लिखित परीक्षा परीक्षा है यानी लिखित परीक्षा की जो अनुमानित समय होगा वो जून दो हज़ार बाईस में ये पेपर प्रस्तावित है। तो बहुत अच्छा टाइम है आप लोगों के पास, आप कर सकते हैं और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हमारे चैनल पर आप लोगों के को इससे संबंधित सारी चीज़ें बनी हुई हैं, courses बने हुए हैं, आप लोग हमारे व्हाट्सएप पर जुड़ सकते हैं। इसमें आप जो ओ टी आर भरेंगे, अगर आप अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो टोल फ्री नंबर दिया गया है जो कि nine five two zero nine nine one one seven two, इस पर आप कॉल कर सकते हैं या इनको व्हाट्सअप कर सकते हैं nine nine five two zero nine nine one one seven four, या आप इनको ईमेल कर सकते हैं। इनकी मेल आईडी है चयन आयोग at the rate Gmail dot com पर आप संपर्क कर सकते हैं। और यदि अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कमेंट्स बॉक्स में अपना जो भी डाउट है उसे लिख दें, हम ज़रूर उस पर आप लोगों की हेल्प करेंगे। आप लोगों की जो पूरी डिटेल है आप लोग देख सकते हैं यहाँ कि किसका कितना कितना है, और हम इसके syllabus के बाकी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि उत्तराखंड आरक्षी पुलिस विभाग है जिसमें अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग ये सारे हैं। और आप आपके सामान्य की देखें तो चार सौ सोलह पद, हैं आप लोगों के लिए। और टोटल पदों का योग देख लीजिए, सात सौ पचासी है। और जो पुलिस विभाग में आई आर बी और उत्तराखंड आरक्षी पी एस सी, इसमें आपकी दो सौ इक्यानवे पद हैं। फिर उसके बाद इसका जो वेतनमान होगा, फिर इसका जो वेतनमान होगा वो है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये और उसके बाद जो है वो उनसठ हज़ार सौ रुपये। ये लेवल थ्री की जॉब है। और इसकी जो शैक्षिक अर्हता है वो है उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर, यानी आप इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। और इसकी शारीरिक अर्हताएँ की बात करें तो ऊंचाई इसमें एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर दिया गया है। और पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए, यानी आपके पास सर्टिफिकेट है, प्रमाण पत्र है, तो 160 सेंटीमीटर तक चल जाएगा। अब इसमें सीने की बात करते हैं। अब सीने की माप जो है वो है सामान्य व अन्य पिछड़ा वर्ग तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए बिना फुलाए अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर और फुलाने पर तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। और उसी और पर्वतीय क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए छिहत्तर दशमलव तीन सेंटीमीटर और फुल बिना फुलाए और फुलाने पर इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर, यानी सीने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आवश्यक है। अब शारीरिक दक्षता की बात करें तो इसमें जो शारीरिक दक्षता परीक्षा कुल सौ अंकों की होगी, ओके, जिसमें अभ्यर्थी को प्रत्येक आइटम में पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। जो अभ्यर्थी किसी भी आइटम में पचास प्रतिशत अंक से कम प्राप्त करेगा उसे उसी स्तर से आयोग घोषित कर परीक्षा से बाहर कर दिया देगी। तो इसमें जो इवेंट का नाम है वो है नंबर वन पे क्रिकेट बॉल थ्रो। तो इसकी जो दूरी व अंक हैं तो निम्न है, पचास मीटर दस अंक, पचपन मीटर बारह अंक, साठ मीटर चौदह अंक, पैंसठ मीटर सोलह अंक और सत्तर मीटर बीस अंक। अगर आप सत्तर मीटर क्रिकेट बॉल को थ्रो करते हैं तो आपको मिलेंगे बीस अंक, ओके। और नंबर दो पे है लंबी कूद, यानी इसका भी पूर्णांक बीस है, तो तेरह फीट दस अंक, चौदह फीट बारह अंक, पंद्रह फीट चौदह अंक, सोलह फीट सोलह अंक और सत्रह फीट अट्ठारह अंक और अट्ठारह फीट बीस अंक। इसमें आपको बीस अंक लाना अनिवार्य है। और चिनिंग अब यानी बीम की बात करें तो <coughs> आप अंडर ग्रिप या ओवर ग्रिप जो चाहे कर सकते हैं। इसमें पाँच बार छूना यानी दस अंक, सात बार छूना बारह अंक, आठ बार छूना चौदह अंक, नौ बार छूना सोलह अंक और दस बार छूना बीस अंक। और इसमें जो दूसरा है वो है बैठक, तो इसमें पचास, दो मिनट में पचास बैठक चार अंक और दो मिनट में पैंसठ बैठक छः अंक, दो मिनट में अस्सी बैठक आठ अंक और दो मिनट में सौ बैठक दस अंक। आप इन दोनों में से जो चाहे कर सकते हैं। अब इसमें दंड की बात करें तो वो है चार मिनट में पच्चीस दंड यानी चार अंक और चार मिनट में पैंतीस दंड छः अंक, चार मिनट में पचास अंक, सॉरी चार मिनट में पचास दंड आठ अंक और चार मिनट में पचहत्तर दंड दस अंक। अब दौड़ की बात करें तो तीन किलोमीटर दौड़ना है यानी बीस मिनट में दस अंक, अट्ठारह मिनट में बारह अंक, सोलह मिनट में चौदह अंक, चौदह मिनट में सोलह अंक, बारह मिनट में अट्ठारह अंक और दस मिनट में बीस अंक। यानी आपको दस मिनट में तीन किलोमीटर की दौड़ करनी है, तब जाके आपको बीस अंक मिलेंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो हम आगे बात करते हैं। अब लिखित परीक्षा की बात करें तो जिसका चयन ऊपर से, यानी कि जो ऊपर बताया मैंने, अगर वहाँ से जिसका चयन हो गया तो उसका सौ अंकों की दो घंटे की वस्तुनिष्ठ प्रकार की एक लिखित परीक्षा होगी, जिसमें सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान व सामान्य अध्ययन यानी उत्तराखंड की जानकारी सहित पर आधारित प्रश्न होंगे। तो आगे चर्चा करते हैं। इसके बाद जो ये दूसरा पद है यानी फायरमैन के लिए, वो है फायरमैन के लिए पुरुष व महिला दोनों के लिए है। तो इसमें जो आपकी सामान्य के लिए है वो है दो सौ सैंतीस और <clears throat> अनुसूचित जाति के लिए पिचासी, अनुसूचित जनजाति के लिए सत्रह। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल लिखी हुई है। आपको मैं पीडीएफ भी सेंड कर दूंगा। हमारी पीडीएफ आपको हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो इसकी जो वेतनमान है वो है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनसठ हज़ार सौ रुपये। ये भी लेवल थ्री की जॉब है। और इसकी शैक्षिक अर्हता देखिए तो वो है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश या माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तराखंड, यानी आप इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके सम, समक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण की हो, यानी आप इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण होने भी चाहिए। और इसमें जो शारीरिक अर्हताएं हैं वो है महिला अग्निशामक यानी महिला फायरमैन के लिए। तो महिला फायरमैन के लिए जो है ऊंचाई सामान्य जाति हेतु और पिछड़ा वर्ग व अनुसूचित जाति तो वो है 152 सेंटीमीटर। और जो अनुसूचित जनजाति हेतु के लिए 147 सेंटीमीटर और पर्वतीय क्षेत्र हेतु 147 सेंटीमीटर। ओके, यानी आपके पास आपके पास कोई सर्टिफिकेट होगा तो आप 147 सेंटीमीटर होने चाहिए। और इसमें वज़न दिया गया है 45 किलोग्राम होना अनिवार्य है। अब इसमें जो फायरमैन पुरुष के अभ्यर्थियों के लिए दिया गया है वो है ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। ओके, और पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर व अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसमें जो सीने की माप है वो है सभी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए है ये, वो बिना फुलाए इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर और फुलाने पर छियासी दशमलव तीन सेंटीमीटर। इसमें भी कम से कम पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आवश्यक है। अब इसकी जो शारीरिक दक्षता है वो भी कुछ ऐसी है कि इसमें आपको पचास अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा और इवेंट में पचास प्रतिशत से कम अंक पाने की दशा में अभ्यर्थी को उसी स्तर पर चयन प्रक्रिया से पृथक कर दिया जाएगा। तो इसमें इवेंट की बात करते हैं तो इवेंट है जो क्रिकेट बॉल थ्रो, ये भी पूर्णांक बीस अंक का है। तो इसकी जो दूरी है वो है पचास मीटर का दस अंक और पचपन मीटर का बारह अंक, साठ मीटर चौदह अंक, पैंसठ मीटर सोलह अंक और सत्तर मीटर बीस अंक। ओके, अब इसमें जो नंबर दो पे है वो है लंबी कूद, यानी पूर्णांक बीस का, बीस अंक का, तेरह फीट दस अंक, चौदह फीट बारह अंक, पंद्रह फीट चौदह अंक, सोलह फीट सोलह अंक, सत्रह फीट अठारह अंक और अठारह फीट बीस अंक। अब इसमें जो चिनिंग अप यानी बीम की बात करें तो उसका भी पूर्णांक बीस होगा। अभ्यर्थी अंडर ग्रिप या ओवर ग्रिप जो चाहे कर सकता है। तो इसमें जो पाँच बार छूना यानी दस अंक, सात बार छूना बारह अंक, आठ बार छूना चौदह अंक, नौ बार छूना सोलह अंक और दस बार छूना बीस अंक। ठीक है, और इसमें दंड है जो वो चार मिनट में पच्चीस दंड चार अंक, चार मिनट में पैंतीस दंड छः अंक, चार मिनट में पचास दंड आठ अंक और चार मिनट में पचहत्तर दंड दस अंक। ओके, और फिर आता है बैठक, दो मिनट में पचास बैठक चार अंक, दो मिनट में पैंसठ बैठक छः अंक, दो मिनट में अस्सी बैठक आठ अंक, दो मिनट में सौ बैठक दस अंक। ठीक है, और इसमें जो दौड़ होगी तीन किलोमीटर की वो भी बीस अंक है। अगर बीस मिनट में दस अंक, अट्ठारह मिनट में बारह अंक, सोलह मिनट में चौदह अंक, चौदह मिनट में सोलह अंक, बारह मिनट में अट्ठारह अंक और दस मिनट में बीस अंक। ओके, यानी आपको दस मिनट में ही तीन किलोमीटर की दौड़ तय करनी है। ओके, और इसमें जो लिखित परीक्षा होगी यानी जो चयन होगा उसकी भी सौ अंकों की दो घंटे की परीक्षा होगी, जिसमें सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान व सामान्य अध्ययन उत्तराखंड की जानकारी सहित पर आधारित प्रश्न होंगे। तो तैयारी कर लें आप लोग भी। लिखित प्रतियोगी परीक्षा, अब इसमें जो है सामान्य व ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों को 45 प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति श्रेणी अभ्यर्थियों को 35 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, अन्यथा वे लिखित परीक्षा में
असफल माने जाएँगे।
परीक्षा होगी वो है सामान्य व ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों को 45 प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति श्रेणी अभ्यर्थियों को 35 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, अन्यथा वे लिखित परीक्षा में अनर्ह माने जाएँगे। ओके।
तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को कर दें लाइक और चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब। और मैं आपको आपके आने वाली आगामी परीक्षा के हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ। यदि आपको हमारे चैनल के माध्यम से कोई ख़ास जानकारी मिलती हो और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप अपना कमेंट्स ज़रूर लिखें। Thanks for watching.